राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब? हमारी यूट्यूब चैनल के ऐसनी राधे किश्णा शेंगार में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको जया एकादशी की कथा और महत्व पताएंगे। बैदिक पंचांग के अनुसार जया एकादशी प्रति वश मांक शुकल पक्ष की एकादशी तिथी को पर्ती है। इसका प्रत कहने से व्यक्ति नीच योनी जैसे भूत प्रेत पिसाँच की योनी से मुक्त हो जाता है। जो व्यक्ति श्रध्धा पूर्वर्ग जया एकादशी का ब्रत रखता है, बहे प्रम्हत्य जैसे महापाप से भी छूट जाता है, तथा भागवान पिष्टू की कृप्रा से उसे जीवन के समस्त सुखों की प्राती सहज ही हो जाती है। प्रतेक एकादशी प्रत किसी नक्रसी श्रेष्ट उद्देश्य की पूर्टी करने में साहिक होती है। में मदद करता है। धार्मिक मानिताओं के अनसार भागवान पिष्टू का इस्मार करते हुए पूर्शद्धा के साथ जैया एकादशी की कथा सुनने मात्य से ही। खराप से खराप भाग्य भी चमक जाता है। हर छेतर में सफलता प्राप्त होती है। जाने अनजाने में किये गए पापों से मुक्ती मिलती है। और भागवान पिष्टू की करता से सभी कष्टों और संकटों से मुक्ती मिलती है। नाश करने वाले हैं। अब आप क्रप्रा करके माग शुक्ल एकादशी का वर्णन केजिए। इसका क्या नाम है। इसके ब्रत की क्या विधी है और इसमें कौन से देपता का पुजन किया चाता है। भगवान श्री कृष्ण कहने लगे, हे राजन, इस एकादशी का नाम जया एकादशी है। इसका ब्रत कहने से मनुष्य भ्रम हत्यादी पापों से छूट कर मोक्ष को प्राप्त होता है। तथा इसके प्रभाप से भूत पिसाच आदी योनियों से मुक्त हो जाता है। इस ब्रत को बिधी पूर्वक करना चाहिए। अब मैं तुमसे पत्म पुराण में वर्नित इसकी महिमा की एक कथा सुनाता हूँ। देवराज इंद्र स्वर्ग में राज करते थे और अन्य से भी देवगार सुख पूर्वक स्वर्ग में रहते थे। एक समय इंद्र अपनी इक्षानुसार नंदन बन में अपसराओं के साथ बिहार कर रहे थे और गंधर्व गान कर रहे थे। उन गंधर्वों में प्रसि पुष्य दंत तथा उसकी कन्या पुष्य बती और चित्र सेन तथा उसकी इस्त्री मालिनी भी उपस्तित थे। साथ ही मालिनी का पुत्र पुष्य बान और उसका पुत्र मालेबान भी उपस्तित थे। पुष्यबती गंधर्व कन्या मालेबान को दीख कर उस पर मोहित हो गई और मालेबान पर काम बार चलाने लगी। उसने अपने रूप लावर्णे और हाव भाव से मालेबान को पश्मी कर लिया। ही राजन वह पुष्यबती अत्यंत सुन्दर थी। अब वे इंद्र को प्रसन्य करने के लिए कान करने लगे। परंतु परस पर मोहित हो जाने के कारण उनका चित भ्रमित हो गया। इनके ठीक प्रकासे नागाने तथा स्वरताल ठीक नहीं होने से इंद्र इनके प्रेम को समझ गए। और उन्होंने इसमें अपना अपमान समझ कर उनको श्राप दे दिया। इन्द्र ने कहा हे मूर्खों तुमने मेरी आग्या का उलंगन किया है। इसलिए तुम्हारा धिककार है। अब तुम दोनों इसते पुरुष के रूप में म्रत्यों लोक में जाकर पिशाच रूप थारन करों और अपने कर्म का फल भोगो। इन्द्र का एशा श्राप सुनकर भी अत्यंत दुखी हुए। और हिमाले परवत पर दुख पूर्वख अपना जीवन व्यतीत करने लगे। उन्हें गंध, रश तथा इशपर्ष आदी का कुछ भी ज्यान नहीं होता था। वहां उनको महान दुख मिल रहे थे। उन्हे एक छण के लिए भी निंद्रा नहीं आती थी। उस जगे अत्यंत शीत था। इससे उनके रोंगटे खड़े रहते थे। और मारे शीत के दाद बसते रहते थे। एक दिन पिशाच ने अपने इस्त्री से कहा कि पिशले जन में हमने ऐसे कौन से पाप किये थे। जिससे हम को यह दुखताई पिशाच योने प्राप्थ हुए। इस पिशाच योने से तो नर्क के दुख सहना ही उत्तम है। अत्य हमें अब किसी प्रकार का पाप नहीं करना चाहिए। इस प्रकार बिचार कर दे हुए, वे अपने दिन ब्यतीद कर रहे थे। देव योग से तभी माग मास में शुकल पक्ष की जया नामक एकादशी आई उस दिन उन्होंने कुछ भी भोजन नहीं किया और ना कोई पाप कर्म ही किया केवल फल फूल खाकर ही दिन ब्यतीत किया और साइकाल के समय महान दुख से पीपल के ब्रख्ष के नीचे बैठ गए उस समय सूरे भगवान अस्त हो रहे थी उस रात को अतिनते ठंड थी इस कारण वे दोनों शीत के मारे अती तुखित होकर म्रतक के समान आपस में चिप्टे हुए पड़े रहे उस रात्री को उनको निंद्रा भी नहीं आई हे राजन जया एकादशी के उप्बास और रात्री जागरन से तूसरे दिन प्रभावत होते ही उनकी पिशाच योनी छूट कई बे अत्यंत सुन्दर गंधर और अपसरा की देह धारण कर सुन्दर बस्ता भूष्णों से अलंकरत होकर उन्होंने स्वर्ग लोग को प्रस्थान किया उस समय आकाश में देपता उनकी इस्तुती करते हुए पुष्प बर्शा करने लगे स्वर्ग लोग में जाकर इन दोनोंने देवराज इंद्र को प्रणाम किया इन्द्र इनको पहले रूप में देखकर अतिन्त आश्चरे चकित हुए और पूछने लगे कि तुमने अपनी पिसाच योनी से किस तरहें छुटकारा पाया सो सब बतलाओ माल्यबान बोले कि है देविंद्र भगवान बिश्णू की क्रपा और जया एकादशी की प्रत के प्रभाव से ही हमारी पिसाच देख छुटी है तब इन्द्र बोले कि है माल्यबान भगवान की क्रपा और एकादशी का प्रत करने से ना केवल तुम्हारी पिसाच योनी छुट कई वरन हम लोगों के लिए भी तुम बंदनिय हो गए क्योंकि भगवान बिश्णू और भगवान शिप्किर भक्त हम लोगों के बंदनिय हैं अथे आप थन्य है अब आप पुष्य बती के साथ जाकर बिहार करो श्री कृष्ण कहने लगे ही राजा युदिष्ट उसने मानों सब यग जब दान आदी कर लिये जो मनुष्य जया एकादशी का ब्रत करते हैं वे अवश्य ही हजार वर्ष तक स्वर्ग में बास करते हैं साल में आने वाले 24 एकादशियों के ब्रत में ये भी महत्मों ब्रत है इस ब्रत को कहने से पिषले कार्मिक दोशों से मुख्ति मिल जाती है और मृत्यू के बाद मुक्ष की प्राप्ति होती है इसलिए जया एकादशी को खास माना जाता है ये ब्रत कहने से जाने अंजाने में किए गई पापों से भी छुटकारा मिलता है एकादशी के दिन भगवान विश्णू की आराधना की जाती है जया एकादशी पर भगवान विश्णू के साथ साथ मालक्ष्मी का पूजन करने से ब्रत और पूजा का दोगुना फल प्राप्त होता है जया एकादशी पर भगवान विश्णू का ध्यान करके संकल्प करें और फिर धूप, दीप, चंदन, फल, नेवेद, दिल एवं पंचाम रसे भगवान विश्णू की पूजा करें शास्त्रों में बताया गया है कि जया एकादशी ब्रत के दिन पवित्र मन से भगवान विश्णू की पूजा करें चाहिए मन में देश, छल कपट, काम और वासना की भाबना नहीं लानी चाहिए इस दिन नारायन इस्त्रोत एवं विश्णू सहस्त्र नाम का पाट करना बहुत ही कल्यारकारी होता है एकादशी के दिन रात्री जागरन का विशेश महत्र होता है रात्री में भगवान श्री हरी विश्णू के नाम का भचन की दन अवश्य ही करना चाहिए एकादशी का ब्रत रखने वालों को अन्य और नमक का सिवन नहीं करना चाहिए एकादशी पर साथ भूजन क्रहें करें एकादशी के दिन चावल खाना निशेद माना गया है साथी भगवान पिश्णों की पूजा में भी चावल का प्रयोग ना करें क्योंकि आज की दिन चाबल का प्रियोग करना बजित माना जाता है आज की दिन भगवान विश्नु का ध्यान करते हुई शद्धापूरवत जया एकादर्शी की कता सुन्ने मातर से ही भगवान विश्नु की करपा से सभी कष्टों और संकर्टों से मुक्ति मिलती है सोया भागे जाग जाता है दुर भागे सो भागे में बदल जाता है हर छेतर में सपलता प्राप्त होती है उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तेदारों में जादा से जादा शेयर करें जिससे भैभी इसका लाब उठा सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तैंक्स वर वाचिंग राते राते